Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो गाइस मैं आप लोगों के लिए आ गया हूँ एक मैच कवर करने जो कि खेला जाएगा न्यूजीलैंड बास्केटबॉल लीग का N G versus M W J के बीच एक घंटे उनतीस मिनट के बाद। गाइस तो बास्केटबॉल का जो मैच है, हो सका अगर लाइनअप जल्दी आई तो मैं इसकी टीम आपको सेंड करूँगा अपने TELEGRAM CHANNEL पर, जिसका नाम है A B rocks dream eleven team, जिसका सेफ लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। इसमें सिर्फ मैं आपके साथ अपनी नॉलेज, अपनी थिंकिंग शेयर करूँगा, नथिंग एल्स, ठीक है। और बात करूँ, ये है नाइट मैचेस की स्क्रीनशॉट्स, तो आप आगे देख लेना। तो चलते हैं दोस्तों आगे। बात करूँ अगर मैं इस मैच की तो N G versus M W J, क्या लगता है दोनों में से कौन सी टीम जीतेगी? बट अगर मैं सही सही बताऊँ तो इसके अंदर फेवर की बात नहीं है, because it's not a football, it's a basketball. तो यहाँ पे कौन क्या करेगा वो तो अभी क्रेडिट इशू बहुत हाई है, तो देखते हैं क्या करना है। बात करूँगा पॉइंट गार्ड की तो यहाँ पे लूँगा डी नाइट को। तो पहले मैंने यहाँ पे लेना चाहा था एच हेल को, बट मेरे पास क्रेडिट मेंटेन हुए ही नहीं, तो मैंने कहा G L G L combination के लिए एच हेल अच्छा है, बट अभी के लिए नाइट बहुत ज़्यादा सेफ है, क्योंकि डी नाइट को लेने में आपका भी फ़ायदा है और मेरा भी। एक्चुअली हम दो हम दोनों हाँ, मतलब आप और मेरा इसलिए है क्योंकि गाइज यहाँ पे क्या है कि डी नाइट के साथ काफ़ी जनता जाने वाली है, ठीक है, क्योंकि क्रेडिट मेंटेन किसी से नहीं हो रहा है। एंड आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है अलेक्जेंडर मैकनॉट। तो यहाँ पे अलेक्जेंडर मैकनॉट को लूँगा। इसकी इतनी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है, बट अभी लगता है कि कुछ खास कर दे, क्योंकि फॉर्म अभी फॉर्म इसलिए अच्छी नहीं है क्योंकि आपको पता है पॉइंट गार्डर में एच हेल ज़्यादा जगह घेरता है। आगे से बात करूँ शूटिंग गार्ड की, यहाँ से लूँगा जे बेजेट को। तो यहाँ पे जेडन बेजेंट को मैं ले रहा हूँ। इसके प्रीवियस मैचेस में रिकॉर्ड बहुत अच्छे रहे हैं, ये वाइस कैप्टन मतलब प्रो प्लेयर के लिए बहुत बढ़िया चॉइस है। और आगे से बात करूँ स्मॉल फॉरवर्ड की, तो यहाँ से लूँगा डी डैनियल्स को। डी डैनियल्स ने पिछले मैच के अंदर अलग ही रोप से खेला था भाई, मतलब प्रीवियस मैच के अंदर इसने एस एस के के खिलाफ टोटल फोर्टी फोर पॉइंट्स दिए थे और एक्चुअल में जो पॉइंट्स थे वो थे नाइनटीन, मतलब ओरिजिनल बास्केटबॉल पॉइंट्स देखे जाएँ तो। आगे से बात करूँ पावर फॉरवर्ड की तो जे मैकिनले जे मैकिनले पिछले मैच के अंदर फ्लॉप हुआ, बट मेरे को अभी भी इससे उम्मीद है। आप खुद हैरान हो रहे होगे कि मैंने पंद्रह क्रेडिट एक सोलह परसेंट सिलेक्टेड प्लेयर पे क्यों खर्चे। अब आपको आज ही देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जो लोग मेरी टीम से खेलते हैं उनको पता है कि मैं बास्केटबॉल टीम कैसी दे रहा हूँ। और आगे से बात करूँ एन एन त्रेथन की, ये प्लेयर को मैंने इसलिए लिया ड्यू टू क्रेडिट इशू, पर सिलेक्शन इसकी मैंने नहीं देखी, मैंने तो नॉर्मली अपने क्रेडिट मेंटेन करने के लिए लिया। और बी बैरी की बात करूँ गाइज, और बी बैरी एक नॉर्मल प्लेयर है, एक्चुअली इसकी सिलेक्शन काफ़ी कम रहती है और आज ये सिलेक्शन इसलिए बढ़ेगी क्योंकि लोगों के पास क्रेडिट इशू है। तो ये दोनों प्लेयर मेरे लिए तो बहुत ही मेन अंदाज से मैंने लिए हैं। अब आगे चल के अगर मैं बात करूँ सेंटर पोजीशन की, तो यहाँ पे मैंने टॉप का प्लेयर एस एस तेमारा को छोड़ा, क्योंकि एस तेमारा को मैं नहीं ले सकता ड्यू टू क्रेडिट इशू, बहुत अच्छा प्लेयर है। अब क्रेडिट कहाँ से मेंटेन हो वो तो बहुत मुश्किल है, इसलिए मुझे मजबूरन जे लैगर को लेना पड़ा, बट कोई बात नहीं, हमारे पास बहुत अलग अलग तरह के प्लेयर्स हैं। आगे से बात करूँ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, मेरा captain as a as a S P जो मेरा है वो है डी डैनियल्स, और मेरा vice captain as a pro player है डी नाइट। तो ये रही मेरी टीम गाइज, मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।